Jammu Kashmir के साथ ही पूरे देश को बड़ा तोहफा देने जा रहे हैं। गृहमंत्री Amit Shah Katra New Delhi Vande Bharat express train को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये ट्रेन आने वाले नवरात्र में शुरू होगी। vande bharat express भारत की सबसे आधुनिक ट्रेन है। नई दिल्ली से vaishno devi katra तक चलने के लिए ट्रेन को कमिश्नर रेलवे सेफ्टी की मंजूरी मिल गई है। ये ट्रेन नई दिल्ली से katra और फिर katra से नई दिल्ली हफ्ते में पांच दिन चलेगी। vande bharat express ट्रेन की अधिकतम स्पीड नई दिल्ली से लुधियाना के बीच एक सौ तीस किलोमीटर की होगी। नई दिल्ली से katra तक का चेयर कार का किराया पंद्रह सौ सत्तर रुपए, जबकि एग्जीक्यूटिव चेयर कार का किराया दो हजार नौ सौ पैंसठ रुपए रखा गया है।
नैनीताल हाईकोर्ट में वेतन बढ़ाए जाने का केस जीतने के बाद भी दो सफाई कर्मियों का वेतन केवल पांच रुपए प्रति घंटा बढ़ाया गया। बताया गया कि दोनों सफाई कर्मियों ने पैसे उधार लेकर हाईकोर्ट में केस लड़ा, जिसमें उन्हें जीत तो मिली, लेकिन उन दोनों के हाथ केवल पांच पांच रुपए आए।
कोई आटा भी नहीं आ सकता, पाँच रुपए की चाय तक नहीं आ सकती, उसमें क्या खुशी होगी।
बताया गया कि दोनों सफाई कर्मी हर रोज तीन घंटे काम करते हैं और केस जीतने से पहले उन्हें उन्नीस रुपए हर घंटे के हिसाब से मिलते थे। कोर्ट से केस जीतने के बाद उनका वेतन पांच रुपए बढ़ाकर उन्नीस से चौबीस रुपए कर दिया गया। लेकिन इस बात से नाराज सफाई कर्मियों ने अपने अधिकारियों पर कई गंभीर आरोप लगा दिए।
अब सरकार ने तो हमको लिखित में तीन घंटे का काम दिया, हमको फुल पूरे दिन काम लिया जाता है।
जिलाधिकारी पर अन्याय करने का आरोप लगाते हुए दोनों सफाई कर्मियों ने फिर से हाई कोर्ट में केस लड़ने का मन बना लिया।
अभी हम उसको उसकी डी एम के इस आदेश को चुनौती देंगे न्यायालय में, क्योंकि उनके साथ बहुत बड़ा अन्याय, पर्सनली मुझे भी लगता है कि अन्याय हुआ है।
पी एम के उपहारों की ऑनलाइन नीलामी में एक फोटो स्टैंड और चांदी का कलश एक एक करोड़ में बिका। नीलामी के लिए बनाई गई वेबसाइट में दावा किया गया कि पी एम की तस्वीर वाले एक फोटो स्टैंड के लिए सबसे ऊंची बोली एक करोड़ सौ रुपए की लगी, जबकि गुजराती में एक संदेश लिखे इस फोटो स्टैंड की शुरुआती बोली पांच सौ रुपए रखी गई थी। वहीं इस ऑनलाइन नीलामी में चांदी के कलश के लिए एक करोड़ तीन सौ रुपए की बोली लगने का दावा किया गया। चांदी के इस कलश की शुरुआती बोली अट्ठारह हजार रुपए तक की गई थी। इसके अलावा नीलामी में अपने बछड़े को दूध पिलाती एक गाय की धातु की मूर्ति के इक्यावन लाख रुपए में बिकने का दावा किया गया। पी एम को मिले सत्ताईस सौ से ज्यादा उपहारों की ये नीलामी तीन अक्टूबर तक चलेगी, जिससे मिलने वाली रकम को नमामि गंगे परियोजना में खर्च किया जाएगा।
कर्नाटक के तुमकुर में चित्रदुर्ग से दलित बी जे पी सांसद नारायण स्वामी को कुछ लोगों ने एक मंदिर में जाने से रोक दिया। बी जे पी सांसद वहां एक गांव में विकास कार्यों का मुआयना करने पहुंचे थे, लेकिन गांव वालों ने दलित होने की वजह से उनको गांव में घुसने नहीं दिया और उनकी गाड़ी के आगे खड़े हो गए, जिसके बाद बी जे पी सांसद और उनके साथ पहुंचे लोगों ने गांव वालों को काफी देर तक समझाने की कोशिश की, लेकिन गांव के लोग वहां से नहीं हटे, जिसके बाद बी जे पी सांसद नारायण स्वामी को वहां से लौटना पड़ा। उत्तरी स्पेन में सांडों की रेस के दौरान एक सांड ने आमने सामने अपने सामने भाग रहे एक लड़के पर हमला बोल दिया। उस वक्त सैकड़ों की तादाद में लोग सांडों की दौड़ देखने के लिए मौजूद थे, जिनके सामने सांड ने अपने आगे भाग रहे लड़के पर सींगों से हमला बोल दिया। इससे पहले कि लड़का संभल पाता, सांड उसे सींगों में फंसाकर घसीटने लगा।
सांड की चपेट में आने के फौरन बाद लोग लड़के की मदद के लिए भागने लगे। सड़क पर जिस जगह सांड ने हमला किया वहां से लड़के का बच पाना मुश्किल था। उसने लड़के को कई फीट दूर ले जाकर पटक दिया। बाद में गंभीर रूप से घायल लड़के को अस्पताल पहुंचाया गया। इसी इलाके में बीते हफ्ते गुस्साए सांड ने भगदड़ मचा दी थी। लोगों की भीड़ से दूर जाने के लिए उसने एक मकान की खिड़की में भी घुसने की कोशिश की थी। बाद में उस सांड पर काबू पा लिया गया था।